Hey mamas and daddies, मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ छह brain development activities और ये video होगा दो पार्ट्स में, part one and part two, ताकि video लंबा ना हो जाए। आप प्लीज़ दोनों पार्ट्स पूरे देखना सारी activities और उनके फ़ायदे जानने के लिए। बच्चे की ज़िंदगी के पहले हज़ार दिन, कंसेप्शन से लेके सेकेंड बर्थडे तक, बहुत ही ख़ास हैं brain development के लिए। बच्चे के बर्थ के टाइम पे बच्चे के दिमाग का साइज़ किसी एडल्ट के दिमाग के साइज़ का सिर्फ 25% होता है, मतलब एक चौथाई होता है। और जैसे जैसे बच्चा एक साल का होता है, बच्चे के ब्रेन का साइज़ किसी बड़े के ब्रेन के साइज़ का 50% हो जाता है। और जैसे जैसे बच्चा दो साल का होता है, बच्चे के ब्रेन का साइज़ किसी एडल्ट के ब्रेन से 80% हो जाता है। मतलब इन दो सालों में brain development बहुत ही तेज़ी से होता है। आपके दिमाग में सवाल आ सकता है कि अगर आप बच्चे को अच्छा खाना देंगे तो बच्चा ऑटोमेटिकली बड़ा होगा, बच्चे का साइज़, बच्चे की लेंथ, बच्चे का वेट, बच्चे का हेड सरकमफ्रेंस अपने आप बड़ा होगा। तो क्या ज़रूरत है बच्चे को brain development activities experience करवाने? According to Center on the Developing Child, Harvard University, बच्चे की ज़िंदगी के शुरुआती दिनों का एक्सपीरियंस ब्रेन का जो आर्किटेक्चर है उसको अफेक्ट करता है। जैसा बेबी को एक्सपीरियंस होगा उस हिसाब से बेबी के दिमाग का स्ट्रक्चर या तो स्ट्रांग होगा या कमज़ोर होगा। ज़िंदगी भर नई चीज़ों को सीखने के लिए, बच्चे की सेहत के लिए और बच्चे के व्यवहार के लिए ये लाइफ लॉन्ग इफेक्ट करेगा। बिल्कुल वैसे ही जिस तरह नींव का कमज़ोर या मजबूत होना घर को मजबूत या कमज़ोर बनाता है। बच्चे का early childhood, शुरुआती दिनों का एक्सपीरियंस, तजुर्बा डिसाइड करेगा कि बच्चे की पूरी ज़िंदगी पॉजिटिव होगी या नेगेटिव। तो आइए देखते हैं कैसे बच्चे को brain development activities करवा के उसके चाइल्डहुड एक्सपीरियंस को रिच बनाया जाए। बच्चे से जितना हो सके बात करें और उसको आसपास की सराउंडिंग समझने में मदद करें। ये बेबी की मदद करेगा उनके एक्शन और उनसे होने वाले कंसिक्वेंसेस को समझने में। जब भी आप बेबी के साथ खेलें, बेबी की आंखों में देखकर उससे बात करें।
What happened? What happened? Tell me.
Clean and soft tone में उससे बात करें ताकि बच्चा आपके साउंड को कॉपी कर सके, आपके लिप मूवमेंट्स को समझ सके। जब भी आप बेबी के साथ खेलें, बेबी से छोटे-छोटे सवाल पूछें और उसको वक्त दें उन सवालों का जवाब देने के लिए।
To play. What? Nine. You want to have feed?
इस एक्टिविटी से बेबी धीरे धीरे आपको कॉपी करेगा और जल्दी बोलना सीखेगा। फेस टाइम, जब बेबी न्यूबॉर्न है तब से बेबी के क्लोज जाकर बेबी को आपका चेहरा ऑब्जर्व करने दें। इस एक्टिविटी को करने से काफ़ी जल्दी बेबी खुद को आपसे रिलेट करने लगेगा। लेटेस्ट स्टडी के हिसाब से बेबी माँ बाप और फैमिली मेम्बर्स का चेहरा बहुत जल्दी पहचानना शुरू कर देता है और बाद में सीखता है आसपास के patterns and shapes. Face time activity से बच्चे का विजुअल एक्सपीरियंस इन्हांस होता है। Peaceful sleep. You might think peaceful sleep कोई एक्टिविटी है। अनइंटरप्टेड पीसफुल स्लीप बच्चे के brain development के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उतनी ही इम्पॉर्टेंट जितना कि पौष्टिक आहार बेबी की ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, उतनी ही ज़रूरी है peaceful uninterrupted sleep. According to Canadian study of toddlers, children who got the most sleep वो ज़्यादा अच्छे होते हैं नई चीज़ों को सीखने में, ध्यान देने में, गोल सेट करने में, अपने टास्क को पूरा करने में, वो ज़्यादा अलर्ट होते हैं compare to children who don't get peaceful sleep. तो अपने बच्चे को अनइंटरप्टेड गहरी नींद में सोने दें। गेनिंग स्पेशल अवेयरनेस यानी जगह या स्थान की जागरूकता। जब बेबी अच्छे मूड में है, पेट भरा हुआ है, बच्चे को ज़मीन पर चटाई या कंबल पर लिटा दीजिए और अपने हाथ पैर ऑब्जर्व करने दीजिए। ऑब्जर्व करने दीजिए कि कैसे उसके हाथ पैर मूव कर रहे हैं। ये एक्टिविटी बच्चे की मदद करेगी ब्रेन में नर्व कनेक्शन डेवलप करने में, मूवमेंट्स कंट्रोल करने में, जगह और डिस्टेंस को समझने में। Narrate the day. Show your baby different rooms in your home. उनको बताइए कि वो क्या कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं। बेबी से बात कीजिए जब उसे नहला रहे हैं। उनको बताइए कि बाथरूम में क्या क्या है। Talk to them when you are feeding them. बच्चे के सोते वक्त स्टोरीज पढ़िए and let them listen all the sounds in the surrounding. All these activities have shown increase child's IQ and vocabulary range as they grow old. Black and white and high contrast cards and toys. Research के हिसाब से जन्म के बाद शुरुआती कुछ महीने बच्चा सिर्फ black and white and shades of grey देख सकता है। Black and White कार्ड्स और high contrast cards and toy बच्चे के दिमाग को स्टिमुलेट करते हैं, प्रोत्साहित करते हैं, बच्चे के विजन को इम्प्रूव करते हैं। हाई कॉन्ट्रास्ट खिलौने और कार्ड्स बच्चों के लिए समझना आसान है और ये बच्चे के अटेंशन स्पैन, बच्चे की मेमोरी और नर्वस सिस्टम को मजबूत करता है और ये बच्चे की मदद करता है सोशल होने में, मिलने जुलने में। Black and white and high contrast flash cards and toys, इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में शेयर किया है। Useful tip, stop before your child want to stop. Mamas and daddies, आप ऑब्जर्व कीजिए अगर बच्चा बोर हो रहा है, अगर इधर उधर देख रहा है या अपनी आंखें रब कर रहा है या यौन कर रहा है, तो आप रुक जाइए। आपसे बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होगी with part two brain development activities. बहुत सारा प्यार पेरेंट्स को और उनके बेबीज़ को।